नमस्कार आप देख रहे हूं का 24 साबन मैं आपके साथ रेनू चोहान बाफपत की चम्रावल गौव में एक गलित किसान दाताराम पिछले 5 सालों से अपने 10 भीगा खेट में गौव की गंदे पानी की निकासी को लेकर अधिकार्यों की चक्कर काट रहा है बता दे कि किसान की परिवार की गौहर सुनकर जिला पंचत सदसे दीपक यादो गौव में पहुंचे और किसान की समस्या का जल्द समाधान करने की बात कही उन्होंने कहा कि वे कर इस समस्या को लेकर बाफपत के अधिकार्यों से मिलेंगे और इस समस्या का जल से जल्द नि बवरावल गाओं में जहां पर एक गरीब दलीध परिवार की समस्या को लेकर हमारे जीला पंचैस सदस्याद दीपक यादव जी पहुँचए हैं और उनकी समस्या को हल करने के लिए पहला कदम उनों नें स्काट किया अप देखते हैं कि उनका पहला कदम उनका उनसे पूछ पर परधान जीने भी हमें दस दिन का समय दिया था लेकिन आप तक कोई सोलीशन नहीं होता है पर मैं करूंगा क्योंकि एज की परधान ने कारी योजना ही फीड नी करी उससे पहले गराम प्रधना काम नी कर सकता क्या इस परिवार ना आप से पहले इस बारे में शिकात करी इस परिवार में बहुत दिन पहला यह थे चैसे महीने पर जी नाडा बंढ़ना है पर पाड़ी की सिकात निगी थी मताथ मोखे पे देख रहा हूं तो यहां सारी फसल बरबाद है नंकी यह तो पार्टी के आदमी हम तो बसपा के आदमी तो संगर्श करेंगे लिए हुआ है इसका समस्या अब होगी यह प्राम परसे बाता है नहीं आप समस्या को लेकर तो तहला कदम रखा है चीज के लिए आगे बढ़ रहें तब कैसा मैसूश हो रहा है कि सर जैसा करेंगा देखते हैं दस दिन के समझ दिया अशर ने देखते हैं क्या कर वाते हैं सर जी कितने दिन से चल दो यह समस्या चार त्माश साल हो गए जी अच्छा निवा कर दो आखको तक हमारा कुछ निवारा बिल्कुल भूख के मनने का हुआ हमारा तो बिलकुल आप देख रहें ऑंका 24 7 मैं प्रदीपांचल के कर देखते हैं में मने का हुआ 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 है